Shree Shivay Namastubhyam, हर हर महादेव। आज हम इस वीडियो में आपको manokamna purti एवं आपका कोई भी ऐसा काम है जो अटका हुआ है, पूरा नहीं हो पा रहा है, तो आपका सभी काम nandimaharaj पूर्ण करेंगे। पूज्य गुरुजी की कथा से सुनकर आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा। बस आपको omnamahshivaya nandimaharaj के कान में बोलना है, लेकिन ये काम आपको थोड़ा सा नियम से करना है। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को जरूर लाइक करें और जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है, अब ध्यान से समझना इस उपाय को हमें कैसे करना है। अब हमें कौन-कौन सी चीज की जरूरत है। स्क्रीन पर आपको बेलपत्र दिख रहा होगा, आपको सात बेलपत्र की जरूरत होगी। ठीक है, और ध्यान दीजिएगा कि बेलपत्र कहीं से भी कटी फटी ना हो। साथ ही साथ आपको जाना है उस सात के साथ बेलपत्र को लेकर महादेव के शिवलिंग के पास, और जाकर के आपके पास जो सात बेलपत्र है उसमें से पांच बेलपत्र को आपको महादेव के शिवलिंग के ठीक ऊपर Shree Shivay Namastubhyam का स्मरण करते हुए, अपनी कामना करते हुए एक एक करके आपको समर्पित कर देना है। ठीक है ना। और जो छठवीं बेलपत्र होगी वो आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पर कुछ इस तरीके से समर्पित करनी है कि जो डंडी का भाग हो वो इधर हो और जो पत्ती होगी वो महादेव के साइड होनी चाहिए और बिल्कुल सीधा सीधा रखना है, जैसे हम उल्टा चढ़ाते हैं महादेव के शिवलिंग पर, तो यहां पर उल्टा नहीं रखना है। यहां पर आपको क्या करना है, बिल्कुल सीधा सीधा चढ़ा देना है। ये होता है माता अशोक सुंदरी का स्थान। अब आपके पास सातवीं बेलपत्र बची हुई है। उस सातवें बेलपत्र को लेकर के आप जब बाहर निकलेंगे तो आपको nandimaharaj दिखेंगे, है ना। क्या करेंगे, जो सातवां बेलपत्र है ना, उस बेलपत्र को नंदी बाबा के पास में आपको समर्पित कर देना है, Shree Shivay Namastubhyam का स्मरण करते हुए। अब देखो, जो आपको लास्ट काम करना है वो यही करना है, जैसे ये एक लेडी है, ये नंदी बाबा के कान में कुछ कह रही है, इसी तरीके से आपको भी क्या करना है, सबसे पहले नंदी बाबा के कान में omnamahshivaya आप बोलेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी कामना नंदी बाबा के ही कान में कह देनी है। देखो, जब आप अपनी कामना नंदी बाबा के कान में कहते हैं omnamahshivaya कहने के बाद, तो नंदी बाबा जाते हैं भोले शंकर के पास। वो बताते हैं कि यह भक्त मेरे पास आया था और उसने मेरे कानों में अपनी कामना या अपना जो भी कष्ट है उसको बोला है, तो उस कामना को आप पूरा कर दें। इस तरीके से नंदी बाबा महादेव के सामने जाकर प्रार्थना करते हैं आपके लिए। तो जरूर करिएगा इस छोटे से उपाय को, आपकी जो भी इच्छा होगी पूरी जरूर होगी। इस उपाय को कब कर सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी दिन आप कर सकते हो, हफ्ते में एक बार कर लेना, मन हो तो कल भी कर सकते हो, या फिर जब भी आपको मंदिर जाना तो इस उपाय को जरूर कर लेना। आपकी जो भी इच्छा बहुत दिनों से अधूरी है पूरी जरूर होगी। कोशिश की है।
आपको अच्छा समझाने की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए। कुछ पूछना हो या नहीं समझ में आया नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। आप जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Shree Shivay Namastubhyam. हर हर महादेव।